राधे राधे। आशा करती हूँ कि आप सभी लोग खुश होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आज मैं आप लोगों को कथा सुनाने जा रही हूँ, संतोषी माता की कथा, शुक्रवार व्रत कथा। शुक्रवार को माता संतोषी की पूजा की जाती है, जो कि रिद्धि सिद्धि को देती हैं। अब मैं आप लोगों को थोड़ा सा पूजा का विधान भी बताने जा रही हूँ। एक चौकी लें अथवा पाटा लें, उस पर लाल वस्त्र बिछाएं, उस पाटे के ऊपर माता संतोषी की फोटो अथवा प्रतिमा को स्थापित करें, कलश रखें, दीपक जलाएं, भोग में एक कटोरी में चने की दाल, गुड़ और मुनक्का रखें। कथा जितनी देर तक सुनते रहें, जय संतोषी माँ, जय संतोषी माँ ऐसा बोलते रहें। आप लोग भी कृपया कमेंट बॉक्स में जय संतोषी माँ अवश्य ही लिख दीजिएगा। जब कथा समाप्त हो जाता है तब आरती की जाती है। आरती करने के बाद में जो प्रसाद होता है उसे अपने पूरे परिवार में बांटना चाहिए। थोड़ा सा प्रसाद कटोरी में रख लेना है, क्योंकि स्वयं अन्न नहीं खाना है, इसलिए रात्रि के समय में एक बार अन्न का ग्रहण किया जाता है। सारा दिन फलहार लिया जाता है। खट्टी चीजों को छूना और खाना वर्जित माना गया है संतोषी माता के व्रत में। नींबू, टमाटर, दही, आंवला न तो इन्हें छुआ जाता है और न ही इन्हें खाया जाता है। खट्टी चीजों का परहेज किया जाता है माता संतोषी के व्रत में। खाने में खीर है, पूड़ी है, दूध है, इस तरह की वस्तुएं खाई जाती हैं। मेवे का खीर बनाया जाता है, वह खाया जाता है फलहार में। इसके बाद जो जल होता है, जो कलश में जल रखा हुआ है, उस जल को पूरे घर में छिड़क करके बचे हुए जल को तुलसी के पौधे में डाल देना चाहिए। आइए अब कथा सुनते हैं बड़े ही भक्ति भाव से। एक बुढ़िया थी, उसके सात बेटे थे। छह बेटे कमाते थे, एक बेटा नहीं कमाता था। तो वह बुढ़िया जो कि कमाते थे छह बेटे, उनको वह बढ़िया बढ़िया पकवान बनाकर खिलाती थी। लेकिन जो सातवां बेटा था वह उसे छह बेटों के जूठन, जो बचे हुए जूठन होते थे, उसे खिलाती थी और जो चौके में थोड़ा बहुत खाना बच जाता था उसे खिलाती थी। जो सातवां लड़का था वह बड़ा ही भोला भाला था और सोचता था कि मैं कुछ भी नहीं कमाता हूँ, फिर भी मेरी माँ नित्य मुझे बढ़िया बढ़िया भोजन कराती हैं। इस बात को वह अपनी पत्नी से कहता है कि देखो मेरी माता का मुझ पर कितना प्यार है। वह बोली, क्यों नहीं, सबका जूठा बचा हुआ तुमको खिलाती हैं। वह बोला, भला ऐसा भी कहीं हो सकता है?
जब तक कि मैं आंखों से न देख लूं मैं यह बात नहीं मान सकता हूं। तब उसकी पत्नी ने हंसकर कहा कि तुम देख लोगे तभी मानोगे। कुछ दिन बाद बड़ा त्योहार आया। घर में सात प्रकार के भोजन और चूरमा के लड्डू बने। यह जांचने को सिर दर्द का बहाना बना करके पतला कपड़ा सिर पर ओढ़ करके रसोई घर में ही वह सातवां लड़का सो गया। छह भाई भोजन करने आए। उसने देखा कि माँ ने उनके लिए सुंदर सुंदर आसन बिछाए हैं, सात प्रकार की रसोई परोसी है, वह आग्रह करके जिमाती है। वह देखता रहा। छह भाई भोजन करके उठे। तब माता ने उनकी जूठी थालियों में से लड्डुओं के टुकड़ों को उठाया और एक लड्डू बनाया। जूठन साफ करके बुढ़िया ने पुकारा, उठो बेटा, छह भाई भोजन करके गए, अब तू ही बाकी है, उठना, कब खाएगा? वह कहने लगा, माँ मुझे भोजन नहीं करना है, मैं परदेश जा रहा हूँ। माता ने कहा, कल जाता हो तो आज ही जा। वह बोला, हाँ हाँ आज ही तो जा रहा हूँ। यह कहकर वह घर से निकल गया। चलते समय उसे अपनी पत्नी की याद आई। वह गौशाला में उपले थाप रही थी। वहां जाकर उसने कहा, हम जावे परदेश को, आवेंगे कुछ काल, तुम रहियो संतोष से, धर्म आपनो पाल। वह बोली, जाओ पिया आनंद से, हमरी सोच हटाए, राम भरोसे हम रहे, ईश्वर तुम्हें सहाय। देवो निशानी आपकी, देख धरूं मैं धीर, सुध हमारी मति, बिसारियो रखियो मन गंभीर। वह बोला, मेरे पास देने को तो कुछ भी नहीं है, यह अंगूठी है, सो इसे ले लो और अपनी कुछ निशानी मुझे दे दो। वह बोली, मेरे पास क्या है, यह गोबर भरा हाथ है। यह कहकर उसकी पीठ में गोबर के हाथ को थाप दी और वह लड़का अपने घर से चल दिया। चलते चलते दूर देश में पहुंचा। वहां पर एक साहूकार की दुकान थी। वहां जाकर कहने लगा, भाई मुझे नौकरी पर रख लो। साहूकार को जरूरत भी थी। वह बोला, ठीक है, रह जाओ। लड़के ने पूछा, तनख्वाह क्या दोगे? साहूकार ने कहा, काम देखकर दाम मिलेंगे। साहूकार के यहाँ उसे नौकरी मिल गई। वह सवेरे सात बजे से रात तक नौकरी बजाने लगा। कुछ दिनों में दुकान का सारा लेन देन, हिसाब किताब, ग्राहकों को माल बेचना, सारा काम करने लगा। साहूकार के सात आठ नौकर थे। वे सब चक्कर खाने लगे कि यह तो बहुत ही होशियार बन गया है। सेठ ने भी काम देखा और तीन महीने में उसे आधे मुनाफे का साझेदार बना दिया। वह बारह वर्ष में ही नामी सेठ बन गया। मालिक सारा कारोबार उस पर छोड़कर बाहर जाने लगा। बहू पर क्या बीती सो सुनो। सास ससुर उसे दुख देने लगे। सारी गृहस्थी का काम कराकर उसे लकड़ी लेने जंगल में भेजते। इस बीच घर की रोटियां के आटे से जो भूसी निकलती उसकी रोटी बनाकर रख दी जाती थी। फूटे नारियल के खोपड़े में पानी भरकर रख दिया जाता था। इस प्रकार दिन बीतते रहे। एक दिन वह लकड़ी लेने जा रही थी। रास्ते में बहुत सी स्त्रियां संतोषी माता का व्रत करती दिखाई दी। वह वहां खड़ी होकर के कथा को सुनने लगी। कथा समाप्त होने के बाद में उसने कहा, बहन, यह तुम किस देवता का व्रत करती हो और इसके करने से क्या फल मिलता है? इस व्रत के कारण, इस व्रत के करने की क्या विधि है? यदि तुम अपने व्रत का विधान मुझे समझाकर कहोगी तो मैं तुम्हारा एहसान मानूंगी। तब उनमें से एक स्त्री बोली, सुनो, यह संतोषी माता का व्रत है। इसके करने से निर्धनता, दरिद्रता का नाश होता है और लक्ष्मी आती हैं, मन की चिंताएं दूर होती हैं। घर में सुख होने से मन को प्रसन्नता और शांति मिलती है। निह पुत्र को पुत्र मिलता है। प्रियतम बाहर गया हो तो जल्दी आता है। कुंवारी कन्याओं को मन पसंद वर मिलता है। राजद्वारे में बहुत दिनों से मुकदमा चलता हो तो वह खत्म हो जाता है। सब तरह से सुख शांति होती है। घर में धन जमा हो, पैसा जायदाद का लाभ हो, रोग दूर हो तथा जो कुछ मन में कामना हो वे सब इन संतोषी माता की कृपा से पूरी हो जाती है, इसमें संदेह नहीं है। वह पूछने लगी, यह व्रत कैसे किया जाए, यह भी बताओ तो बड़ी कृपा होगी। स्त्री कहने लगी, सवा रुपए का गुड़ चना लेना, इच्छा हो तो पांच रुपए या सवा ग्यारह रुपए का भी सहूलियत के अनुसार लेना। बिना परेशानी श्रद्धा और प्रेम से जितना बन सके सवाया लेना। सवा रुपए से सवा पांच रुपए तथा इससे भी ज्यादा शक्ति और भक्ति अनुसार लें। हर शुक्रवार को निराहार रह कथा सुनना। इसके पश्चात नियम का पालन करना। सुनने वाला कोई न मिले तो घी का दीपक जला उसके आगे जल के पात्र को रख करके कथा कहना, परंतु नियम ना टूटे। जब तक कार्य सिद्ध न हो नियम पालन करना और कार्य सिद्ध हो जाने पर ही व्रत का उद्यापन करना।
तीन मास में माता फल पूरा करती हैं। यदि किसी के खोटे ग्रह हों तो भी माता एक वर्ष में अवश्य कार्य को सिद्ध करती हैं। कार्य सिद्ध होने पर ही उद्यापन करना चाहिए, बीच में नहीं। उद्यापन में अढ़ाई सेर आटे का खाना तथा परिणाम में खीर तथा चने का साग करना, आठ लड़कों को भोजन कराना, जहां तक मिले देवर जेठ भाई बंधु कुटुंब के लड़के लेना, न मिले तो रिश्तेदार और पड़ोसियों के लड़के बुलाना, उन्हें भोजन कराना, यथाशक्ति दक्षिणा दे माता का नियम पूरा करना। उस दिन घर में कोई खटाई न खाए। यह सुनकर के बुढ़िया की बहू रास्ते में लकड़ी के बोझ को बेच दिया और उन पैसों से गुड़ चना ले माता के व्रत की तैयारी करने लगी और सामने मंदिर देख पूछने लगी, यह किसका मंदिर है? सब कहने लगी, संतोषी माता का मंदिर है। यह सुनकर माता के मंदिर में जा माता के चरणों में लौटने लगी, दीन होकर विनती करने लगी, माँ मैं निपट मूर्ख हूँ, व्रत के कोई भी नियम को नहीं जानती हूँ, मैं बहुत ही दुखी हूँ। हे माता, हे जगजननी, मेरे दुख को दूर करो, मैं तेरी शरण में हूँ। माता को दया आ गई। एक शुक्रवार बीता कि दूसरे शुक्रवार को ही इसके पति का पत्र आया और तीसरे को उसका भेजा हुआ पैसा भी आ पहुंचा। यह देख जिठानी मुंह सिकोड़ने लगी, इतने दिनों में पैसा आया है, इससे क्या बड़ाई है। लड़के ताने देने लगे। काकी के पास अब पत्र आने लगे, रुपया आने लगा। अब तो काकी की खातिर बढ़ेगी, अब तो काकी बुलाने से भी नहीं बोलेंगी। बेचारी सरलता से कहती, भैया पत्र आवे रुपए आवे तो हम सबके लिए अच्छा है। ऐसा कहकर आंखों में आंसू भरकर संतोषी माता के मंदिर में आ मातेश्वरी के चरणों में गिरकर रोने लगी। माँ, मैंने तुमसे पैसा नहीं मांगा, मुझे पैसे से क्या काम, मुझे तो अपने सुहाग से काम है, मैं तो अपने स्वामी के दर्शन और सेवा मांगती हूँ। तब माता ने प्रसन्न होकर कहा, जा बेटी, तेरा स्वामी आएगा। यह सुन खुशी से बावली हो घर में जा काम करने लगी। अब संतोषी माँ विचार करने लगी कि इस भोली पुत्री से मैंने तो कह दिया कि तेरा पति आएगा, पर वह आएगा कहाँ से? वह तो स्वप्न में भी इसे याद नहीं करता, उसे याद दिलाने तो मुझे जाना ही पड़ेगा। इस तरह माता बुढ़िया के वे माता।
बुढ़िया के बेटे के पास जा स्वप्न में प्रकट हो कहने लगी, साहूकार के बेटे सोता है या जागता है? वह बोला, माता सोता भी नहीं हूँ और जागता भी नहीं हूँ, बीच में हूँ, कहो क्या आज्ञा है? माँ कहने लगी, तेरा घर बार कुछ है या नहीं? वह बोला, मेरा सब कुछ है माता, माँ बाप, भाई बहन, पत्नी, क्या कमी है? माँ बोली, भोले पुत्र, तेरी स्त्री घोर संकट उठा रही है, माँ बाप उसे दुख दे रहे हैं, वह तेरे लिए तरस रही है, तू उसकी सुध ले। वह बोला, माता यह तो मुझे मालूम है, परंतु मैं जाऊं तो जाऊं कैसे? परदेश की बात है, लेन देन का कोई भी हिसाब नहीं है, कोई जाने का रास्ता नजर नहीं आता है, कैसे चला जाऊं? माँ कहने लगी, मेरी बात मान, सवेरे नहा धो करके संतोषी माता का नाम ले, घी का दीपक जला, दंडवत कर दुकान पर जा बैठना। देखते ही देखते तेरा लेन देन सब चुक जाएगा, जमा माल बिक जाएगा, सांझ होते होते धन का ढेर लग जाएगा। वह सवेरे बहुत जल्दी उठकर स्नान कर संतोषी माँ को दंडवत प्रणाम कर घी का दीपक जला दुकान पर जा बैठा। थोड़ी देर में वह देखता है कि देने वाले रुपए लाए हैं, लेने वाले हिसाब लेने लगे। कोठी में भरे सामानों के खरीदार नगद दामों में सौदा करने लगे। शाम तक धन का ढेर लग गया। माता का चमत्कार देख प्रसन्न हो मन में माता का नाम ले घर ले जाने के वास्ते गहना कपड़ा खरीदने लगा। वहां के काम से निपट करके वह घर को रवाना हुआ। वहां बहू बेचारी जंगल में लकड़ी लेने जाती, लौटते वक्त माँ के मंदिर पर विश्राम करती। वह तो रोजाना रुकने का स्थान था। दूर से धूल उड़ती हुई देखकर वह माता से पूछती है, हे माता, यह धूल कैसी उड़ रही है? तब माँ कहती है, हे पुत्री, तेरा पति आ रहा है, अब तू ऐसा कर, लकड़ियां के तीन बोझ बना ले, एक नदी के किनारे रख, दूसरा मेरे मंदिर पर और तीसरा अपने सिर पर। तेरे पति को लकड़ी का गट्ठर देखकर मोह पैदा होगा, वह वहां रुकेगा, नाश्ता पानी बना खाकर माँ से मिलने जाएगा। तब तुम लकड़ियों का बोझ उठाकर घर जाना और बीच चौका में गड्ढा डालकर तीन आवाज लगाकर कहना, लो सासू जी, लकड़ियों का गट्ठा लो, भूसे की रोटी दो, नारियल के खोपड़े में पानी दो, आज कौन मेहमान आया है। माँ की बात सुनकर बहू बोली, बहुत अच्छा है माता, कह करके प्रसन्न हो लकड़ियां के तीन गट्ठे ले आई।
एक नदी के तट पर, एक माता के मंदिर पर। इतने में ही एक मुसाफिर आ पहुंचा। सूखी लकड़ी देखकर उसकी इच्छा हुई कि अब यहीं विश्राम करें और भोजन बनाकर खाकर गांव जाएं। इस प्रकार भोजन बना विश्राम कर वह गांव को गया, सबसे प्रेम से मिला। उसी समय बहू सिर पर लकड़ी का गट्ठर लिए आती है। लकड़ी का भारी बोझ आंगन में डालकर जोर से आवाज देती है, लो सासू जी, लकड़ी का गट्ठर लो, भूसे की रोटी दो, नारियल के खोपड़े में पानी दो, आज कौन मेहमान आया है? यह सुनकर के सास बाहर आ गई। अपने दिए हुए कष्टों को भुलाते हुए कहती हैं, बहू ऐसा क्यों कहती हो, तेरा मालिक ही तो आया है, आ बैठ, मीठा भात खा, भोजन कर, कपड़े गहने पहन। इतने में आवाज सुन उसका स्वामी बाहर आता है और अंगूठी देख व्याकुल हो माँ से पूछता है, माँ यह कौन है? माँ कहती है, बेटा यह तेरी पत्नी है, आज बारह बरस हो गए, तू जब से गया है तब से सारे गांव में जानवर की तरह भटकती फिरती है, काम काज घर का कुछ नहीं करती है, चार समय आकर खा जाती है। अब तुझे देखकर भूसे की रोटी और नारियल के खोपड़े में पानी मांगती है। वह लज्जित हो बोला, ठीक है माँ, मैं इसे भी देखा हूँ और तुम्हें भी देखा हूँ, अब मुझे दूसरे घर की ताली दो, मैं उसमें रहूं। माँ बोली, ठीक है बेटा, तेरी जैसी मर्जी, कहकर ताली का गुच्छा पटक दिया। उसने ताली ले दूसरे कमरे में जो तीसरी मंजिल के ऊपर था खोलकर सारा सामान रखा। एक दिन में ही वहां राजा के महल जैसा ठाट बाट बन गया। अब क्या था, दोनों सुखपूर्वक रहने लगे। इतने में अगला शुक्रवार आया। पत्नी ने अपने पति से कहा कि मुझे माता का उद्यापन करना है। पति बोला, बहुत अच्छा, खुशी से करो। वह तुरंत ही उद्यापन की तैयारी करने लगी। जेठ के लड़के को भोजन के लिए कहने गई। उसने मंजूर किया, परंतु पीछे जिठानी अपने बच्चों को सिखलाती है, देखो रे, भोजन के समय सब लोग खटाई मांगना, जिससे उसका उद्यापन पूरा ना हो। लड़के जीवने आए, खीर पेट भर के खाई, परंतु याद आते ही कहने लगे, हमें कुछ खटाई दो, खीर खाना हमें भाता नहीं है, देख करके अरुचि होती है। बहू कहने लगी, किसी को भी खटाई नहीं दी जाएगी, यह तो संतोषी माता का प्रसाद है। लड़के तुरंत उठ खड़े हुए, बोले, पैसा लो। भोली बहू कुछ नहीं जानती थी, सो उसने पैसे दे दिए।
लड़के उसी समय जाकर के इमली लाकर खाने लगे। यह देखकर बहू पर संतोषी माता ने कोप किया। राजा के दूत उसके पति को पकड़कर ले गए। जेठ जिठानी मनमाने खोटे वचन कहने लगे, लूट लूट धन इकट्ठा करके लाया था, सो राजा के दूत पकड़कर ले गए। अब सब मालूम पड़ जाएगा जब जेल की हवा खाएगा। बहू से यह वचन सहन नहीं हुए। वह रोती रोती माता के मंदिर गई। हे माता, तुमने यह सब क्या किया? हंसाकर अब क्यों रुलाने लगी? माता बोली, पुत्री, तूने उद्यापन करके मेरा व्रत भंग किया है, इतनी जल्दी सब बातें भुला दी। वह कहने लगी, माता भूली तो नहीं हूँ, न ही कुछ अपराध किया है। मुझे तो लड़कों ने भूल में डाल दिया, मैंने भूल से उन्हें पैसे दे दिए, मुझे क्षमा कर दो माँ। माँ बोली, ऐसे भी कहीं भूल होती है? वह बोली, माँ मुझे क्षमा कर दो, मैं फिर से तुम्हारा उद्यापन करूंगी। माँ बोली, अब भूल कर मत करना। वह बोली, अब ना हो गया। अब माँ तुम मुझे बतलाओ कि वह कैसे आएंगे। माँ बोली, जा पुत्री, तेरा पति तुझे रास्ते में ही आता मिलेगा। वह घर को चली। राह में ही पति आता मिला। उसने पूछा, तुम कहाँ गई थी? तो वह कहने लगी, इतना धन कमाया है, उसका टैक्स राजा ने मांगा था, वह भरने गया था। वह बोली, भला हुआ, अब घर चलो। कुछ दिन बाद फिर शुक्रवार आया। वह बोली, मुझे माता का उद्यापन करना है। पति ने कहा, करो। वह फिर से जेठ के लड़कों से भोजन करने को कहने गई। जिठानी ने तो एक दो बातें सुनाई, लड़कों को सिखा दिया कि तुम पहले की तरह ही खटाई मांगना। लड़के कहने लगे, हमें खीर खाना नहीं भाता, जी बिगड़ता है, कुछ खटाई खाने को देना। वह बोली, खटाई खाने को नहीं मिलेगा, खाना हो तो खाओ। वह ब्राह्मण के लड़कों को लाकर भोजन कराने लगी। यथाशक्ति दक्षिणा की जगह एक एक फल उन्हें दिया। इससे संतोषी माता प्रसन्न हुई। माता की कृपा होते ही नवे मास उसको चंद्रमा के समान सुंदर पुत्र हुआ। पुत्र को लेकर प्रतिदिन माता जी के मंदिर में जाने लगी। माँ ने सोचा कि यह रोज आती है, आज क्यों न मैं ही इसके घर चलूं, इसका आसरा देखूं तो सही। यह विचार कर माता ने भयानक रूप बनाया। गुड़ और चने से सना मुख, ऊपर सूंड के समान होंठ, उस पर मक्खियां भिनभिना रही थीं। दहलीज में पांव रखते ही उसकी सास चिल्लाई, देखो रे, कोई चुड़ैल चली आ रही है, लड़कों ने इसे भगाओ, नहीं तो किसी को खा जाएगी। लड़के डरने लगे और चिल्लाकर खिड़की को बंद करने लगे। छोटी बहू रोशनदान में से देख रही थी। प्रसन्नता से पगली होकर चिल्लाने लगी, आज मेरी माताजी घर आई हैं। यह कहकर बच्चे को दूध पिलाने से हटाती है। इतने में सास का क्रोध फूट पड़ा। बोली, इसे देखकर कैसी उतावली हुई है जो बच्चे को पटक दिया। इतने में माँ के प्रताप से जहाँ देखो वहीं लड़के ही लड़के नजर आने लगे। वह बोली, माँ जी, मैं जिसका व्रत करती हूँ यह वही संतोषी माता है। इतना कहकर वह झट से सारे घर के किवाड़ खोल देती है। सबने माता के चरण पकड़ लिए और विनती कर कहने लगी, हे माता, हम मूर्ख हैं, हम अज्ञानी हैं, हम पापी हैं, तुम्हारे व्रत की विधि हम नहीं जानते, तुम्हारा व्रत भंग कर हमने बहुत बड़ा अपराध किया। हे माता, आप हमारा अपराध क्षमा करें। इस प्रकार माता प्रसन्न होती हैं। माता ने बहू को जैसा फल दिया वैसा सभी को फल दे। कथा सुनने वाले को और कथा सुनाने वाले के मनोरथ को पूर्ण करें। संतोषी माता की जय हो, संतोषी माता की जय हो, संतोषी माता की जय हो। संतोषी माता की आरती। जय संतोषी माता मैया, जय संतोषी माता, अपने सेवक जन की, अपने सेवक जन की सुख संपत्ति दाता। जय संतोषी माता। सुंदर चीर सुनहरी माँ धारण कीनो, माता धारण कीनो, हीरा पन्ना दम के, हीरा पन्ना दम के, तन सिंगार लीनो। जय संतोषी माता। घेरू लाल छटा छवि चंदन कमल सोहे, मैया चंदन कमल सोहे, मंद हसत करुणामयी, मंद हसत करुणामयी, त्रिभुवन मन मोहे। जय संतोषी मैया। स्वर्ण सिंहासन बैठी चंवर दुरे प्यारे, मैया चंवर दुरे प्यारे, धूप दीप नैवेद्य मधु सेवा भोग धरे न्यारे। जय संतोषी मैया। गुड़ अरुचना परम प्रिय तामे संतोष किए, संतोष।
कहलाई, भक्तन वैभव दियो। जय संतोषी मैया। शुक्रवार प्रिय मानत आज दिवस सोही, भक्त मंडली आई कथा सुनत मोही। जय संतोषी मैया। मंदिर जगमग ज्योति मंगल ध्वनि छाई, विनय करे हम बालक, विनय करे हम बालक, चरणन सिर नाई। जय संतोषी माई। भक्ति भाव में पूजा अंगीकृत की जय। जो मन बसे हमारे, जो मन बसे हमारे, इच्छा फल दीजय। जय संतोषी माता। दुखी दरिद्र रोगी संकट मुक्त किए, बहुधन धान्य भरे घर, बहुधन धान्य भरे घर, सुख सौभाग्य दिए। जय संतोषी माता। ध्यान धरो जध्यान धरो जो नर तेरो, मनुवांछित फल पायो। पूजा कथा श्रवण कर घर आनंद आयो। जय संतोषी माता। शरण कहे की लज्जा राखियो जगदम्बे, संकट तू ही निवारे दयामयी अम्बे। जय संतोषी माता। संतोषी माता की आरती जो कोई नर गावे, रिद्धि सिद्धि सुख संपत्ति जी भर के पावे। जय संतोषी माता मैया, जय संतोषी माता। कृपया वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन अवश्य दबा दीजिएगा। आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।